Anjeesh Maurya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel expert online classes में। दोस्तों आज ये देखिए हम लोग THERMAL POWER PLANT का लेक्चर नंबर टू पढ़ने वाले हैं यहाँ पर। इससे पहले लेक्चर नंबर वन कंप्लीट हो चुका है, उसमें पूरा सिंगल लाइन डायग्राम ये जो आप देख रहे हैं डिस्प्ले पर, ये पूरा कंप्लीट बहुत अच्छे से बताया गया है। आप लोग अगर वीडियो नहीं देखे हैं लेक्चर नंबर वन तो प्लीज़ वीडियो के प्ले लिस्ट में जाइए, देखिए वहाँ पर POWER PLANT ENGINEERING नाम से प्ले लिस्ट बना होगा, उसमें एक वीडियो पड़ी होगी, उसको देखिए, बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आएगा। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को Subscribe करिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए हम लोग देखिए इसमें जितने भी इक्विपमेंट लगे हैं, जैसे आपका बॉयलर हो गया, super heater, economiser, air pre heater, F D fan, I D fan, P A fan, F F W P, condenser, economiser, chimney, ये सब के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो आइए हम लोग बाई वन बाई वन करके पढ़ते हैं। देखिए क्या है, तो इसमें देखिए बी एफ पी क्या होता है। देखिए बॉयलर फीड पंप होता है बी एफ पी। तो बी एफ पी का मेन काम क्या होता है, देखिए बी एफ पी, सॉरी एक मिनट यार, देखिए बी एफ पी क्या होता है। देखिए बी एफ पी को हम लोग बॉयलर फीड पंप बोलते हैं। ये पूरे THERMAL POWER PLANT में सबसे नीचे बेस पर लगा होता है। ये पानी को जो है क्या करता है, सप्लाई ले जाके बॉयलर में देता है, तो इसलिए बॉयलर फीड पंप इसको हम लोग बोलते हैं। ये पूरे THERMAL POWER PLANT में सबसे हाईएस्ट पावर रेटिंग जो होती है इसी की होती है। अगर सपोज करिए अगर 500 मेगावाट का power THERMAL POWER PLANT है, ठीक है, तो उसका ये दो परसेंट होता है, दो परसेंट, टू बाई हंड्रेड कर दीजिए, जीरो जीरो कर दिया, मतलब कि आपका दस मेगावाट जो पावर है ये इसको ऑपरेट करने के लिए ज़रूरत पड़ती है। इसकी रेटिंग जो होती है दस मेगावाट की होती है। अब ऐसे समझिए, मतलब पूरे THERMAL POWER PLANT में जो होती है इसका दो परसेंट जो है ये इसकी रेटिंग होती है, इतना ये पावर का कंज्यूम करता है, इसकी रेटिंग होती है। ठीक है, आइए हम लोग देख, देखते हैं, देखो इसमें क्या है। It is the largest pump in the whole THERMAL POWER PLANT. ये सबसे पूरे THERMAL POWER PLANT में सबसे लार्जेस्ट पंप होता है। It has highest pressure in all of the above. जितने भी पंप होते हैं सबसे हाईएस्ट प्रेशर किसकी होती है, बी एफ पी की होती है। ठीक है, to start B F P required high voltage, eleven kilo volt की इसमें सप्लाई की जरूरत पड़ती है इसको स्टार्ट करने के लिए, चलाने के लिए। डी एम देखिए, डी एम क्या है, D mineral water are use to making steam. जो डी एम वाटर होती है, डी मिनरलाइज वाटर होती है, डी मिनरल वाटर होता है, इसका यूज करते हैं हम लोग स्टीम बनाने के लिए। और its pH value is slightly more than seven. आपको पहले ही बताया था कि जो हम लोग वाटर को स्टीम में बनाने के लिए यूज करते हैं उसकी पीएच मान जो होती है स्लाइटली मोर देन सेवन होता है। और ये ड्रिंकिंग के लिए यूज नहीं करते हम लोग, पीने के लिए इसका यूज नहीं करते हैं। बी एफ पी का ये है, ठीक है, बॉयलर फीड वाटर पंप का। कोई भी पूछेगा तो इतना नॉर्मली पूछेगा, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पूछेगा आपसे।
ठीक, इसके बाद देखिए कोयला जो होता है, कोयला को हम लोग पीसते हैं तो उससे फ़ायदा क्या है। देखिए pulverised coal is use for steam formation, जो है पल्वराइज मतलब पिसा हुआ चूर्णित कोयला जो है, चूर्णित कोयला को हम लोग क्या करते हैं, स्टीम फॉर्मेशन के लिए यूज करते हैं। इसका एडवांटेज क्या है देखिए, तो कंप्लीट कंबस्टन होता है, पूर्ण रूप से दहन हो जाता है। लेस फॉर्मेशन ऑफ ऐश, जो ऐश होता है देखिए सबसे कम जो मतलब कि अगर कोई भी चीज़ आप बारीकी पीस कर उसका पाउडर बना के उसको जलाइए तो बहुत जल्दी से जल जाता है और उसका ढेर सारा मतलब राख होकर जो है वो नहीं बनता है। जैसे जो लोग गांव से होंगे वो लोग जानते होंगे जो उपली होता है, उपली देखिए उपली को जलाते हैं तो ढेर सारा राख उसमें बनता है। लेकिन वहीं पर देखिए हम लोग गैस जलाते हैं या फिर आप कोई भूसी उसी को जलाइए, भूसी जो होता है भूसी को जलाएंगे तो क्या होगा देखिए उसमें बहुत मतलब बहुत थोड़ा सा राख जो बन के इकट्ठा होता है। जैसे देखिए आप धान उनका ईंट उट पकाने के लिए करते हैं तो उसमें देखिए बहुत थोड़ा सा राख बनता है वहाँ पर। तो ऐसे ही देखिए, और इफिशियंसी सबसे बड़ी बात है कि इफिशियंसी बहुत अच्छा होता है, तुरंत जल जाता है तो आपको तुरंत आउटपुट मिल जाता है। धीरे धीरे जलेगा तो भैया धीरे धीरे रोते रोते आपको इंतजार करिए कि अब जलेगा तो फिर आपको हीट मिलेगी, हीट मिलने के बाद फिर तो उससे टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है उसको जलने में। तो छोटा बारीक रहता है तो उसको आप ऐसे उसमें क्या करते हैं, बर्नर से डायरेक्ट स्ट्राइक कराते हैं, तुरंत जल जाता है, नीचे गिरने से पहले ही वो जल जाता है। लेस कंजम्पशन ऑफ कोल, कोयले की कम खपत होती है। अब डिसएडवांटेज क्या है देखिए, डिसएडवांटेज क्या है देखिए, तो डिसएडवांटेज क्या है, फ्लाई ऐश फॉर्मेशन होता है। जो फ्लाई ऐश फॉर्मेशन होता है, ऐश फॉर्मेशन जो होता है, जो आग मतलब उसमें से राख निकलती है वो मतलब बारीक बहुत छोटा छोटा होता है, तो क्या होता है कि वो उड़ने लगता है राख। Additional formation of equipment is required, तो एडिशनल आपको सिंपल सी है भाई, अगर कोई भी मतलब कि आपको मतलब कि कोई चीज़ अगर एडिशनल करना है, जैसे आप ये पीस रहे हैं, इसको बारीक बारीक छोटा छोटा कर रहे हैं, पल्वराइज करते हैं, तो उससे क्या होता है देखिए, तो आपको एडिशनल मतलब पीसने के लिए कोई उसको क्रशिंग करने के लिए पहले बड़ा बड़ा रहता है तो उसको कर, कर, क्रशिंग करने के लिए हम यूज करते हैं। उसके बाद कन्वेयर बेल्ट लगाते हैं, पाइप लगाते हैं, इक्विपमेंट लगाते हैं ढेर सारा, तो उसमें क्या है ये सब मतलब एडिशनल होता है। Additional power and space required, ये सब जब आप इक्विपमेंट लगाएंगे उसके लिए माइनिंग करते हैं, मिल लगाते हैं इसको पीसने के लिए, तो ये सब क्या है एडिशनल सब इक्विपमेंट है, तो ये सभी क्या है ये इसके डिसएडवांटेज हैं। डिसएडवांटेज क्या है देखिए, फ्लाई ऐश फॉर्मेशन होता है, एडिशनल इक्विपमेंट की रिक्वायर्ड होती है, और क्या एडिशनल पावर और स्पेस की रिक्वायर्ड होती है। पी ए फैन देखिए, पी ए फैन क्या होता है, प्राइमरी एयर फैन होता है। तो पी ए फैन आपको पहले बताया था, देखिए ये कोल को जो होता है, कोयले, कोयला जो होता है, कोयले को घसीट के उड़ा के जैसे भी करके मतलब बॉयलर फर्नेस में ले जाता है। ये बॉयलर जो भट्टी होती है, भट्टी में क्या करता है, ले जाता है, ठीक है। To carry coal from mill to boiler furnace, mill से बॉयलर फर्नेस में जो है कोयले को ले जाता है। सेकंड नंबर क्या है देखिए, to remove the moisture from coal, जो मॉइस्चर होता है कोल में मॉइस्चर होता है, इसको क्या करता है पी ए फैन, ये रिमूव करता है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, to supply air for combustion of coal, कोयले को जलाने के लिए क्या करता है, सप्लाई देता है, एयर का सप्लाई देता है। तो ये देखिए इसमें क्या है, पी ए फैन का मेन काम होता है।
ठीक है, एफ डी फैन क्या है देखिए, एफ डी फैन अब थोड़ा देख लीजिए। एफ डी फैन क्या है, force draught fan, force draught fan F D fan बोलते हैं। ये क्या करता है देखिए, आपको बताया था कि ये जो है एफ डी फैन जो है ये सूप जो आपका रीहीटर होता है, यहाँ पर आपका रीहीटर लगा होता है। रीहीटर्स क्या करता है, इकोनोमाइजर जो फ्लो गैस जाती है, ये यहाँ एफ डी फैन होता है, ये बॉयलर से कनेक्टेड रहता है यहाँ से। तो एफ डी फैन जो क्या करता है, ये एटमॉस्फेयर से एयर को क्या करता है, ड्रॉट करता है, खींचता है। उसके बाद इसको हीट करके मतलब कि कोल्ड एयर से, कोल्ड एफ डी फैन जो होता है ये सप्लाई करता है हॉट एयर बॉयलर फर्नेस में एयर को। तो यहाँ से इसका वर्क क्या है देखिए, its function is to supply additional air for complete combustion of coal. कोयले को जलाने के लिए, कंप्लीट जलाने के लिए क्या करता है, एयर की सप्लाई करता है। It deliver supply air in boiler furnace. यह क्या करता है देखिए, बॉयलर फर्नेस में एयर को सप्लाई करता है। स्पीड जो होती है इसकी less than P A fan, जो एफ डी फैन की रेटिंग होती है देखिए, रेटिंग और स्पीड जो होती है ये पी ए फैन से कम होती है। तो क्वेश्चन अभी पूछता है आपसे कि रेटिंग किसकी होती है, I D fan ज़्यादा होती है, पी ए फैन की ज़्यादा होती है। तो ये अभी आपको देखिए बताता हूँ पूरा। आप लोग बस अगर आपको स्पीड कम लगेगी तो स्पीड थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, अगर स्पीड की कोई इश्यू होगी तो। वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ा मतलब कि बातचीत कम किया जाए, कोशिश करता हूँ कि मतलब बात छोड़ दीजिए, भूल ही जाइए कि मैं बात करता हूँ बीच में आप लोगों से। एक दिन सोच रहा हूँ आप लोग अगर कमेंट करके करिए तो लाइव सेशन लेते हैं, उसमें अच्छे से बात किया जाए बढ़िया। ठीक है, आईडी फैन देखिए क्या है, ID fan induced draught fan, ये कहाँ लगा होता है, तो आईडी फैन कहाँ लगा होता है देखिए, ये ईएसपी जो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर और चिमनी के बीच में लगा होता है आईडी फैन। इसका फंक्शन क्या होता है देखिए, तो its function is to collect flue gas from boiler furnace and deliver to the chimney. इसका मेन फंक्शन होता है क्या है, मेन फंक्शन ये है कि बॉयलर फर्नेस से फ्लू गैस को क्या करता है, कलेक्ट करता है, खींचता है, उसके बाद ये चिमनी के थ्रू बाहर डिलीवर करता है एटमॉस्फेयर में। ठीक, basically it maintain the pressure inside the boiler, मतलब मेन रूप से क्या करता है ये जो बॉयलर होता है, बॉयलर के अंदर का जो प्रेशर होता है उसको मेंटेन रखता है। Boiler furnace and just below the atmospheric pressure, जो बॉयलर फर्नेस होता है, बॉयलर फर्नेस के अंदर का जो एटमॉस्फेयर होता है वो आउटर जो होता है एटमॉस्फेयर होता है ना, बाहर का मतलब वातावरण से थोड़ा सा कम होता है। ठीक है, it located in between chimney and ESP. जो आईडी फैन होता है देखिए, आईडी फैन कहाँ लोकेटेड होता है, तो आईडी फैन जो होता है वो चिमनी और ईएसपी के बीच में लगा होता है। It maintain balance draught. Question देखिए पूछ सकता है कि आईडी फैन का मेन वर्क क्या है, तो इट मेंटेन बैलेंस ड्राफ्ट, ये बैलेंस ड्राफ्ट को मेंटेन रखता है।
ठीक है, अब देखिए रेटिंग के लिए देखेंगे तो पीए फैन, जो पीए फैन आपका सप्लाई देता है और एफडी फैन जो है एयर का सप्लाई देता है, इन दोनों बॉयलर फर्नेस में में देते हैं। अब ये बॉयलर फर्नेस से जो ये आईडी फैन होता है, देखिए ये आईडी फैन क्या करता है, ये बॉयलर फर्नेस से एयर को क्या करता है, बाहर निकालता है, है ना। तो जो स्पीड होगी, देखिए स्पीड सबसे ज़्यादा किसकी होती है, आईडी फैन की, नहीं सॉरी सॉरी स्पीड जो होती है, स्पीड जो है देखिए सबसे ज़्यादा जो है किसकी होगी, आपकी पीए फैन जो होती है, पीए फैन की स्पीड सबसे ज़्यादा होगी। पावर रेटिंग किसकी होती है, पावर रेटिंग जो है सबसे ज़्यादा किसकी होती है, आईडी फैन की होती है। ठीक है, तो देखिए पीए फैन जो सप्लाई होती है, सप्लाई एयर सप्लाई कहाँ से करती है, PA fan plus ID fan equal to air received by ID fan. PA fan plus FD fan का जो एयर होता है वो कौन बाहर निकालता है, रिसीव्ड करता है आईडी फैन। रेटिंग देखिए क्या है, आईडी फैन की रेटिंग जो है, रेटिंग सबसे ज़्यादा आईडी फैन की होती है। देखिए तो रेटिंग जो है आईडी फैन की रेटिंग बराबर पीए फैन की रेटिंग प्लस एफडी फैन की रेटिंग होती है। आईडी फैन की रेटिंग, आईडी फैन की रेटिंग देखिए सबसे अधिक जो फैन, तीनों फैन में PA fan, ID fan या एफडी फैन में सबसे ज़्यादा किसकी रेटिंग होती है, आईडी फैन की रेटिंग होती है। देखिए यहाँ दिया है, फैन है, रेटिंग है, ऑपरेटिंग वोल्टेज है, स्पीड है। तो जो रेटिंग होती है सबसे ज़्यादा किसकी होती है, रेटिंग जो है देखिए सबसे ज़्यादा किसकी होती है, आईडी फैन की होती है। स्पीड किसकी सबसे ज़्यादा होती है, पीए फैन की होती है, क्योंकि ये कोयले को उड़ा कर ले जाता है बॉयलर फर्नेस में। क्या करता है, कोयले को उठाता है, उठा के ले जाके बॉयलर फर्नेस में गिराता है। तो इसलिए सबसे ज़्यादा स्पीड किसकी रहेगी, वो आपकी पीए फैन की होगी, प्राइमरी एयर फैन होती है। और ID fan induced draft fan, इसकी जो रेटिंग होती है, रेटिंग सबसे ज़्यादा किसकी होती है, आईडी फैन की होती है। ठीक है, अब सुपर हीटर को हम लोग देखते हैं। देखिए सुपर हीटर क्या है, देखिए सुपर हीटर क्या होता है। देखिए सुपर हीटर जो वेट स्टीम होती है थर्म बॉयलर से, बॉयलर से स्टीम निकलती है, तो जो बॉयलर से स्टीम निकलती है देखिए वो सुपर हीटर से हम लोग फ्लो करा के तब उसके बाद हम टरबाइन पर गिराते हैं। ठीक है, तो ये पूछता है क्वेश्चन कि सुपर हीटर का मेन काम क्या होता है। तो देखिए यहाँ से बॉयल, ये सपोज करिए बॉयलर ड्रम हो गया, ये यहाँ से आपका अल्टरनेटर हो गया, यहाँ टरबाइन हो गया, ठीक है, ये टरबाइन हो गया। यहाँ से बॉयलर ड्रम से ऐसे निकलती है फ्लू गैस इधर से, फिर ये super heater, economiser, economiser, air pre heater, air pre heater हो गए, फिर ईएसपी चिमनी से निकल के बाहर जाती है। ठीक है, तो यहाँ से देखिए बॉयलर ड्रम से निकलती है फ्लू गैस, फ्लू गैस निकल के ये सुपर हीटर से जाती है ऐसे होके। तो ये जो स्टीम निकल रही है देखिए यहाँ से स्टीम आ रही है, कहाँ कैसे आती है, तो ये सुपर हीटर से होके तब बाहर निकलती है ये। ठीक है, तो यही चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ। देखिए कि जो बॉयलर ड्रम से स्टीम निकलती है वो उसमें नमी होती है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेट स्टीम बोलते हैं। उसकी जो टेम्परेचर होता है, कितना होता है टेम्परेचर, स्टीम का टेम्परेचर, टेम्परेचर कितना होता है, वो 300 से 350 डिग्री सेंटीग्रेड, और प्रेशर कितना होता है देखिए अस्सी, एक सौ अस्सी बार होता है।
ठीक है, उसके बाद जो स्टीम होता है, ये स्टीम देखिए हम कहाँ से निकालते हैं, कहाँ से बाईपास कराते हैं, सुपर हीटर से। सुपर हीटर से जो स्टीम बाहर निकलती है वो उसकी टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाती है, लेकिन प्रेशर जो होता है वो कांस्टेंट रखता है। तो सुपर हीटर क्या करता है, देखिए सुपर हीटर जो होता है वेट स्टीम को ड्राई स्टीम में, वेट स्टीम को ड्राई स्टीम में कन्वर्ट करता है, वेट स्टीम को ड्राई स्टीम में कन्वर्ट करता है। सुपर हीटर का मेन काम क्या होता है, वेट स्टीम को ड्राई स्टीम में कन्वर्ट करता है विदाउट चेंजिंग प्रेशर। तो क्वेश्चन पूछता है कि सुपर हीटर क्या करता है, तो टेम्परेचर को बढ़ाता है, प्रेशर को बढ़ाता है, दोनों को बढ़ाता है, या केवल टेम्परेचर को बढ़ाता है, तो केवल टेम्परेचर को बढ़ाता है, प्रेशर को कांस्टेंट रखता है। ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए वेट स्टीम है, वेट स्टीम को क्या करता है, ये सुपर सेचुरेटेड स्टीम में कन्वर्ट करता है, इसी को हम लोग ड्राई स्टीम बोलते हैं। और उस समय जो सुपर सेचुरेटेड स्टीम होती है उसकी टेम्परेचर कितनी होती है, 540 डिग्री सेंटीग्रेड होती है, और प्रेशर जो होता है 180 बार होता है, ठीक है। देखिए वाटर हो, वाटर को वेट स्टीम में, वेट स्टीम में, वेट स्टीम को ड्राई स्टीम में, ड्राई स्टीम के बाद सुपर सेचुरेटेड स्टीम होता है, ये मिलती है आपकी, ठीक। इसका फंक्शन क्या है, देखिए यहाँ पर फंक्शन है, तो its function is to convert wet steam into super saturated steam. Wet steam को सुपर सेचुरेटेड स्टीम में कन्वर्ट करती है। Its function is convert wet steam into super saturated steam, ठीक है। It receive energy from flue gas. ये एनर्जी जो सुपर हीटर होती है, एनर्जी कहाँ से स्टोर करती है, तो ये रिसीव करती है, तो ये फ्लू गैसेज जो होती हैं, फ्लू गैस से इसको करते हैं। सुपर हीटर में देखिए यहाँ पर नोट पॉइंट में दिया गया है, सुपर हीटर में टेम्परेचर बढ़ता है, प्रेशर जो है रिमेन कांस्टेंट रहता है, ठीक। देखिए यहाँ क्वेश्चन भी है कि क्वेश्चन क्या है, देखिए in super heater, super heater पहला क्या है, देखिए pressure and temperature both change, only pressure change, only temperature change है, तो ओनली टेम्परेचर जो है वो चेंज होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका थर्ड जो है वो करेक्ट है। स्पीड देखिए सबसे ज़्यादा पी ए फैन की, फिर एफ डी फैन की, फिर I D fan की होती है, ठीक। आप लोग ध्यान दे के पढ़िएगा, एक भी मैं गारंटी देता हूं कि अगर Power plant से एक भी क्वेश्चन छूट गया तो आप लोग कमेंट करके बोल दीजिएगा कि हाँ मतलब थियोरेटिकली ये क्वेश्चन छूट गया आपका Power plant से। इसके बाद देखिए इकोनोमाइजर आता है। इकोनोमाइजर में क्या है, देखिए इकोनोमाइजर क्या है, देखिए इकोनोमाइजर कोल्ड वाटर जो होती है, थर्म मतलब कंडेंसर से जो THERMAL POWER PLANT में स्टीम टरबाइन से जो है स्टीम निकलती है, टरबाइन से स्टीम निकलने के बाद क्या होती है, उसको हम स्टीम को क्या करते हैं, वाटर में फिर कन्वर्ट करते हैं। तो कोल्ड स्टीम जो होती है, कोल्ड वाटर जो होती है, कोल्ड वाटर को हम क्या करते हैं, हॉट वाटर में कन्वर्ट करता है। कौन, इकोनोमाइजर होता है, ठीक है। तो इकोनोमाइजर का मेन काम क्या होता है, ये कोल्ड स्टीम को बॉयलर जो बीएफपी होता है, बीएफपी पंप से बॉयलर फीड वाटर पंप जो है सप्लाई करती है, वो कोल्ड वाटर को हॉट वाटर में कन्वर्ट करता है इकोनोमाइजर, ठीक है। और किसकी सहायता से करता है, ये फ्लू गैस की सहायता से। तो फ्लू गैस का देखिए पाथ कैसे होता है, तो बॉयलर, बॉयलर से निकलती है, बॉयलर से निकलने के बाद कहाँ जाती है, सुपर हीटर, सुपर हीटर के बाद इकोनोमाइजर, इकोनोमाइजर के बाद रीहीटर, रीहीटर के बाद ईएसपी, ईएसपी के बाद chimney, ID fan, ID fan के बाद चिमनी से बाहर निकल जाती है।
ये पाथ पूछा जाता है एग्जाम में डायरेक्टली पूछ देता है, सही सीक्वेंस में लगाइए, ठीक है। तो इकोनोमाइजर का मेन काम क्या है, ये कोल्ड स्टीम, कोल्ड वाटर को हॉट वाटर में कन्वर्ट करता है। देखिए जो कोल्ड वाटर होती है उसका जो टेम्परेचर होता है लगभग 50 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और प्रेशर 180 बार होता है। और हॉट वायर जो होता है, हॉट वायर जो है देखिए जब यह इकोनोमाइजर से निकलता है तो इसका टेम्परेचर लगभग 30 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाता है, तो 80 से 90 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है और प्रेशर जो है वही रहता है 180 बार रहता है, ठीक है। इसमें इकोनोमाइजर देखिए क्या है, economizer is a feed water pump heated heater which extract heat from energy from flue gas and deliver to the feed water. Feed water को फिर ये क्या करता है, डिलीवर करता है, ठीक है। तो इकोनोमाइजर का मेन काम क्या है, देखिए ये कोल्ड वाटर को, कोल्ड वाटर को कंडेंसर से आने वाली जो कोल्ड वाटर होती है, कोल्ड वाटर को क्या करता है, ये हॉट वाटर में कन्वर्ट करता है फ्लू गैस के माध्यम से। कोई पूछेगा तो बिल्कुल आप लोग बता देंगे ना। इसके बाद देखिए एयर प्री हीटर है। एयर प्री हीटर क्या है, देखिए air pre heater, air pre heater में क्या है, देखिए ये कोल्ड वाटर, कोल्ड जो एयर होता है, कोल्ड एयर जो है, कोल्ड एयर को क्या करता है, पीए फैन और एफडी फैन का जो कोल्ड एयर होता है उसको ये हॉट एयर में कन्वर्ट करता है, हॉट एयर में कन्वर्ट करता है, फ्लू गैस के माध्यम जाता है। तो फ्लू गैस कहाँ कहाँ से जाता है, देखिए आप लोग ये एकदम रट लीजिए फ्लू गैस कहाँ से कहाँ से जाता है। तो सिंपली कहाँ से बॉयलर से निकलता है, सुपर हीटर, सुपर हीटर के बाद इकोनोमाइजर, इकोनोमाइजर के बाद air pre heater. Air pre heater क्या करता है, एयर प्री हीटर जो होता है कोल्ड एयर को आईडी फैन और पीए फैन और एफडी फैन से, पीए फैन और एफडी फैन से जो एयर निकलती है, एयर आती है, उसको क्या करता है, एटमॉस्फेयर से जो लेता है उसको एयर को, कोल्ड एयर को हॉट एयर में कन्वर्ट करता है, किसके माध्यम से, फ्लू गैस के माध्यम से। देखिए यहाँ पर its function is to convert cold air into hot air. Cold air को क्या करता है, हॉट एयर में कन्वर्ट करता है ये, ठीक है। Basically it extract energy from flue gas and deliver into air. Next देखिए, ये देखिए आप फ्लू गैस का कैसे कैसे आवागमन है, इसको हम लोग देखते हैं। देखिए तो बॉयलर फर्नेस से फ्लू गैस निकलती है, सुपर हीटर में जाता है, सुपर हीटर के बाद इकोनोमाइजर में, इकोनोमाइजर के बाद एयर प्री हीटर में, एयर प्री हीटर के बाद ईएसपी, ईएसपी के बाद आईडी फैन, आईडी फैन के बाद चिमनी से। आप लोग आँख आँख बंद कर लीजिए, आँख बंद करके दो बार बोल लीजिए बस। बॉयलर, बॉयलर से जो फ्लू गैस निकलती है कहाँ जाती है, सुपर हीटर, सुपर हीटर के बाद इकोनोमाइजर, इकोनोमाइजर के बाद air pre heater, air pre heater के बाद ईएसपी, ईएसपी के बाद आईडी फैन और आईडी फैन के बाद चिमनी से बाहर निकल जाती है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है देखिए ईएसपी है। ईएसपी क्या होता है, देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर होता है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर होता है, तो इसमें देखिए क्या है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर जो होता है ये its function is remain remove fly ash Dust particle from flue gas electrically. इसमें देखिए मेन रूप से क्या है कि जो फ्लू गैस निकलती है, फ्लू गैस भाई अब सिंपल सी बात है, कोयला है तो उसमें कुछ आयरन पार्टिकल होंगे, डस्ट पार्टिकल होंगे, तो आयरन पार्टिकल जो होते हैं उन्हीं सबको क्या करता है ये डीसी पावर करता है, ठीक है। यहाँ पर डीसी पावर करता है तो ये जो है इसमें जो डस्ट पार्टिकल होते हैं तो ये देखिए एक पॉजिटिव होता है तो नेगेटिव होता है, तो जो आयरन पार्टिकल होते हैं आयरन पार्टिकल को ये क्या करता है ये ये अट्रैक्ट कर लेता है। अट्रैक्ट करके फिर उसके बाद मतलब ये मतलब ऐसा होता है ना जैसे झरना नहीं होता है, जैसे बालू चलने वाला झन्नी होती है तो हम क्या करते हैं, आटा चलने वाली होती है तो उसको ऐसे बार बार ऐसे हाथ से हिलाते हैं ना, तो ये ऐसे ही ये भी होता है, इसमें तो लगा होता है तो ये जितने भी डस्ट पार्टिकल को करता है वो ऐसे बार बार उसमें मतलब पुशअप करता रहता है, धक्का लगता रहता है, तो जितने आयरन पार्टिकल होते हैं वो एक जगह गिरते जाते हैं, गिरते जाते हैं, तो बाद में उसको हम लोग क्या करते हैं कलेक्ट करके हटा देते हैं। तो ऐसे ये वर्क करता है। तो देखिए इसमें क्या है, it's operates on H V D C, high voltage D C पर वर्क करता है। जनरली कितनी होती है, six point six kilo volt का एच बी डी सी होता है। Located in air pre heater and I D fan, I D fan और एयर प्री हीटर के बीच में ये लगा होता है। तो क्वेश्चन पूछता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक ई एस पी जो होता है ये कहाँ कहाँ लगा होता है, तो ये एयर प्री हीटर और I D fan के बीच में लगा होता है, ठीक है, कोई डाउट नहीं है। चिमनी देखिए क्या है, चिमनी क्या होता है, तो चिमनी जो है इसका मेन फंक्शन होता है कि ये क्रिएट नेचुरल ड्राफ्ट होता है। ये आराम से मतलब इसमें कोई भी फैन ऊपर ऊपर फैन नहीं लगा होता है, तो ये नेचुरल ड्राफ्ट होता है, ये आराम से हवा जो फ्लू गैस होती है उसको बाहर निकलता है धीरे धीरे। चिमनी की इफिशियंसी लगभग एक परसेंट से कम होती है, या एक परसेंट मान लीजिए, अगर एक परसेंट दिया है तो ठीक है, नहीं तो एक परसेंट से कम ही होती है। चिमनी की हाइट लगभग ढाई सौ से दो सौ अस्सी या तीन सौ मीटर के लगभग तक होती है, ठीक है। इसके बाद गवर्निंग गवर्नर होता है। गवर्नर क्या करता है, ये स्पीड सप्लाई जो होती है, सप्लाई स्टीम की सप्लाई होती है, उसको ये कंट्रोल करता है। तो गवर्नर देखिए हम लोग यहाँ पर फ्लाई बाल गवर्नर हम लोग यूज करते हैं जनरली। तो गवर्नर देखिए क्या है इसमें, गवर्नर वाल्व क्या होता है, देखिए ये यहाँ पर देखिए ये स्प्रिंग की तरह लगा होता है। इसको हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा मतलब जैसे मतलब इसको हम टाइट कर देते हैं तो ये जो है देखिए लगा है यहाँ पर एक ऐसे, तो ये क्या करता है, ये नीचे आ जाता है। तो ये स्टीम की सप्लाई को क्या करता है, ये कंट्रोल करता है। तो यहाँ पर जितना हमको स्टीम की ज़रूरत पड़ेगी इतना हम यहाँ पर इसे फ्लाई वाल गवर्नर से जो है इसको कंट्रोल करते हैं। तो गवर्नर का मेन काम यही होता है कि स्टीम की सप्लाई को ये कंट्रोल करता है। देखिए its function its function is to control the supply of steam. Supply जो है टरबाइन में जो स्टीम जाती है उसको कंट्रोल करता है ये। Therefore mechanical output of turbine can be control. Mechanical output turbine को मतलब जितना ज़्यादा हम मतलब कि स्टीम को क्या करेंगे, स्टीम को जितना ज़्यादा हम उस पर मतलब कि कंट्रोल करेंगे उसी हिसाब से हमारा जो है ये टरबाइन जो है रोटेट करेगा उसी स्पीड से, ठीक है। Synchronization is done always at no load. जो सिंक्रोनाइजेशन हम कराते हैं किस पर कराते हैं, नो लोड पे हम इसका सिंक्रोनाइजेशन कराते हैं टरबाइन का।
ठीक है, इसके बाद कंडेंसर आता है। देखिए कंडेंसर जो है, कंडेंसर क्या है, देखिए its function is to convert steam into water. Condenser का मेन काम होता है कि ये स्टीम जो होती है, स्टीम को क्या करता है, ये वाटर में कन्वर्ट करता है। कंडेंसर के अंदर का प्रेशर वायुमंडलीय दाब से कम होता है, लगभग पॉइंट वन बार या one by ten of atmospheric pressure के बराबर होता है। ठीक है, पॉइंट वन बार तक होती है इसके अंदर का दाब जो होता है। कंडेंसर का मेन काम क्या होता है, देखिए तो कंडेंसर का मेन काम जो होता है, ये स्टीम जो आती है आपका टरबाइन से, टरबाइन से जो स्टीम आती है वो क्या करेगा, कंडेंसर से फ्लो कराते हैं, तो ये कंडेंसर स्टीम को क्या करता है, वाटर में कन्वर्ट करता है। जब स्टीम आती है उसकी टेम्परे जो टेम्परेचर होता है लगभग 200 से 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, और जब वाटर में कन्वर्ट करता है तो लगभग 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड इसका टेम्परेचर हो जाता है। आप लोग ये ध्यान रखिएगा कि इस कंडेंसर का मेन काम क्या होता है, स्टीम को वाटर में कन्वर्ट करता है, और उसमें जब वाटर में कन्वर्ट करता है तो उसकी टेम्परेचर कितना होता है, टेम्परेचर जो है वो 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। In thermal power plant lowest temperature कहाँ होता है, कंडेंसर में होता है। In thermal power plant power plant lowest temperature, सबसे कम टेम्परेचर पूरे THERMAL POWER PLANT में जो होता है वो कंडेंसर में होता है। आप लोग याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा THERMAL POWER PLANT का अगर एफिशिएंसी इतना कम होती है तो ये कंडेंसर की वजह से ही होती है। अगर कंडेंसर नहीं होता तो THERMAL POWER PLANT की एफिशिएंसी जो है वो अच्छी होती, और सबसे ज़्यादा पावर लॉस जो होता है वो कंडेंसर में ही होता है। ठीक है, देखिए condenser, condensate extraction, extraction pump E C E P जिसको हम लोग बोलते हैं, कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप होता है। Its function is to supply water from condenser to B F P via deaerator. Deaerator के माध्यम से, डीएरेटर के माध्यम से हम क्या करते हैं, सप्लाई जो है वाटर की सप्लाई करते हैं कंडेंसर से बी एफ पी को। बी एफ पी, फिर इसके बाद बी एफ पी जो होता है बॉयलर फीड पंप जो होता है ये बॉयलर को पानी सप्लाई करता है। बेसिकली देखिए नेक्स्ट है, basically its function is to maintain the pressure inside the condenser below atmospheric pressure. Main रूप से जो सी ई पी होता है, सी ई पी क्या करता है, ये कंडेंसर के अंदर का जो प्रेशर होता है उसको मेंटेन रखता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कंडेंसर क्या करता है, तो कंडेंसर जो है ये सप्लाई करता है बी एफ पी को, कंडेंसर से बी एफ पी को सप्लाई करता है वाटर का। और ये और दूसरा काम क्या होता है इसका, ये जो है कंडेंसर के अंदर का जो टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर प्रेशर होता है, प्रेशर को मेंटेन रखता है। डीरेटर क्या करता है, देखिए remove foreign particle bubbles. Deaerator जो है, डीरेटर मतलब ये है क्या करता है, ये जो डस्ट पार्टिकल होते हैं, जैसे बबल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल होते हैं, फॉरेन पार्ट, फॉरेन पार्टिकल होते हैं और बबल्स होते हैं या डिजॉल्व गैसेस होते हैं, ये सभी को क्या करता है, फीड वाटर से जो फीड वाटर होता है, फीड वाटर से क्या करता है उसको रिमूव करता है कि भाई कोई इसमें बबल्स ना रहे, कोई मतलब और भी मतलब कि जो डस्ट पार्टिकल या मतलब ऐसे पार्टिकल ना रहें जो मतलब कि स्टीम बनाने में हमको प्रॉब्लम हो।
इसके बाद बीएफपी है, देखिए बीएफपी क्या है, देखिए बीएफपी जो है बॉयलर फीड पंप जो होता है BFP, its function is feed water to boiler drum. जो बॉयलर ड्रम होता है, देखिए बॉयलर ड्रम में ये पानी को सप्लाई देता है। तो आपको बताया था पहले कि बीएफपी की पावर रेटिंग सबसे ज़्यादा होती है पूरे THERMAL POWER PLANT का, लगभग दो से ढाई परसेंट तक देखिए होती है THERMAL POWER PLANT का। यहाँ पर देखिए इसमें थोड़ा सा जो चीज़ें एक्चुअली क्या है ना, देखिए ये नोट्स जो है इसमें मतलब हर चीज़ आपको बहुत अच्छे तरीके से लिखा गया है इसमें हर चीज़, तो आपको कुछ मतलब एक्स्ट्रा चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जो आप मतलब इसमें बता दिया जा रहा है उसको आप लोग पढ़ लीजिए, मैं गारंटी देता हूँ कि आपको बिल्कुल अच्छे से हर चीज़ समझ में आएगी। तो इसकी जो रेटिंग होती है देखिए लगभग दो से ढाई परसेंट तक होती है। मतलब कि अगर 500 मेगावाट की अगर POWER PLANT है तो बीएफपी की रेटिंग कितनी होगी, दस मेगावाट बीएफपी की रेटिंग होगी। ठीक है दोस्तों, देखिए वीडियो काफ़ी लंबा हो जा रहा है तो हम लोग इसको थोड़ा सा अच्छा बीएफपी देखिए बीएफपी को स्टार्ट, स्टार्टिंग में इलेक्ट्रिक सप्लाई से चलाते हैं, उसके बाद रनिंग कंडीशन जब होती है तो उसको हम स्टीम टरबाइन से ही चला देते हैं। मतलब स्टार्टिंग में क्या करते हैं, अब हमेशा तो भाई बीएफपी को हम चलाने के लिए क्या करेंगे, सप्लाई जरूर देंगे नहीं। जब POWER PLANT जब स्टार्ट नहीं होता है तब हम उसमें क्या करते हैं, इसको हम इलेक्ट्रिक सप्लाई देकर चलाते हैं। लेकिन जब टरबाइन चलने लगता है तो टरबाइन के साथ मतलब इसका मेन काम क्या है, पंप क्या होता है, मैकेन-, जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल एनर्जी होता है उसको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो भाई मेन है क्या उसमें प्राइम मूवर घूमना चाहिए। तो प्राइम मूवर क्या करते हैं हम, स्टीम जो है स्टीम हमारा टरबाइन जो होता है उसी से हम क्या करते हैं, इसको कपल्ड करके हम लोग चलाते हैं इसको। ठीक है, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है, कूलिंग टावर है, इसके बाद जो है अल्टरनेटर है, ये सब, ये भी रैंकिन साइकिल, एक लेक्चर और तीसरे लेक्चर में ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने स्टडी ग्रुप में हर जगह शेयर कीजिए। यही हम लोगों का मोटिवेशन है। Thank you, thank you so much for watching my video.